नमस्कार मैं अमन और आप देख रहे हैं वीके न्यूस आईपेल 2020 का रोमाँच अपने चरम पर है सबीटी में एक दूसरे को पिछारने में लगी हुई है क्रोना वायरेस के समय में आईपेल की शुरुवात तो हो गई लेकिन स्टेडियम में बिना दर्शकों के ही मैच खेले जा रहे है क्रोना वायरेस के करड़ आईपेल में सारे खिलाडी बिना अपने परिवार के दूबई आ गए थे इस आईपेल में सभीटी में लगबग आट-दस मैच खेल चुकी है ऐसे में अब धीरे-धीरे खिलाडियों की पत्निया और उनका परिवार भी दूबई पहुँच रहा है खिलाडियों की पत्निया दूबई तो पहुँच गई लेकिन उन्हें खिलाडियों से मिलने के लिए 14 दिन कुरंटाइन में बिताना पड़ रहा है फिर वो खिलाडियों से मिल पा रही है कुछ दिन पहले ही विराड कोली की पत्नी अनुष्का शर्मा भी दुबई बहुच चुकी है और वो विराड के साथ quality time spent कर रही है वैसे तो खिलाड़ों की पत्निया हमेशा चर्चा में रहती है लेकिन इस वक्त सबसे आदा चर्चा युजुएंदर चहल उनकी मंगेतर धन्शरी वर्मा की है अब चहल ने एक ऐसी हरकत कर दी है जिसके बाद वो फिर से चर्चा में आ गए है धन्शरी 11 अक्टूबर को संयुक अरब अमिरात पहुची थी लेकिन कुरिंटाइन ने उन्हें चहल से अलग रखा था कुरिंटाइन पूरा करने के बाद धन्शरी युजुएंदर चहल के कमरे में पहुँची और क्रिकेटरों को सर्प्राइज दिया इसके बाद युजुएंदर चहल ने कुछ ऐसा कर दिया जिसके बाद सभी हैरान रह गए RCB ने एक वीडियो शेयर किया है जिसमें धन्शरी अपना कुरिंटीन समय पूरा करने के बाद चहल से मिलने जा रही है और उन्हें सर्प्राइज दे रही है RCB ने वीडियो शेयर करते हो लिखा चहल की बड़ी वुसकान की वज़े उनको फील्ड के बाहर भी खुश देखा गया जब उनकी होने वाली पतनी धन्शरी उनकी होटल रूम में पहुँची वीडियो में देखा जा सकता है कि धन्शरी उनके कमरे के बाहर खड़ी है और वो कैमरे पर बता रहे हैं कि वो काफी दिनों बाद यूजी से मिल रही है दर्वाजा खट-खटाने के बाद जैसे ही चहल ने धन्शरी को देखा तो वो सर्प्राइज हो गए और उन्हें धन्शरी को हग किया फिर उन्हें कहा मैं अपनी आजादी को मिस कर रहा हूँ जिस पर धन्शरी कहती है अभी से चहल का मतलब था कि धन्शरी के आने से चहल की आजादी अब खतम हो जाएगी चहल का एक ऐसा कहने पर कई लोग शौक भी है लोग कह रहे हैं कि चहल का अभी से ये हाल है आगे क्या होगा लोगों का ये भी कहना है कि चहल भाई इतनी खुबसूरत मंगेतर आपको मिली है थोड़ी इसकी कदर कर लो आपकी क्या राय है चेहल के इस अंदाज पर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईए ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे वीके न्यूस